प्यान्वे करोड की लागत से रामपूर में बनेगा सत्भावना मंडप पांच हजार लोगों के बैठने की होगी जगा सांस्क्रितिक, स्वास्तिक, कौशल विकास और विदेशी इन्वेस्टमेंट को मिलेगा बढ़ावा रामपूर में केंद्रिय मंतरी मुखतार अब्बास नकवी ने प्रधान मंतरी जन्विकास कारिकरम के अंतरगत सत्भाव मंडप का शिलान्यास किया, यूपी के कैबिनेट मंतरी नंद गोपाल गुपता नंदी भी रहे मौजूद इस मौके पर केंद्रिय मंत्री मुक्तार अब्बास नक्वी ने कहा कि कौशल विकास से लेकर स्वास्ते से संबंधित कारे होंगे आज इसका शीला न्यास किया है हम चाहेंगे जल्धी मुक्ते मंत्री आकर इसका उद्धाटन करें राज्य मंत्री नंदी ने कहा कि 92 करोड रुपे की लागत से ये जल्धी बनकर त्यार होगा अल्प संख्या कल्यान मंत्राले से इसको बनाया जा रहा है इसके प्रदर्शनी से लेकर 5000 लोगों के लिए हॉल बन रहा है यहां इन्वेस्टर सब्मिट हो या कुछ भी इसका लोगों को लाब मिलेगा हम वहां बनाते हैं कि वह ऐसे लाके जहां पर 25 परसेंट 20 परसेंट अब सिंक्यक समाज के वी रोग इसमें कि सिख हैं हिंदू हैं मुस्लिम हैं पार्सी हैं जैन हैं बौध हैं यह लोग भी रहते हों तो वह लेकिन उसका उपयोग सबी लोग करते हैं यह नहीं है कि केवा अब तक किया पिछले तीन सालों में वह कितनी योजनाएं तीन हजार करोड से जादा थी थाउजन करोड से जादा योगी आदितनाज जी के आने के बाद उत्रपरदेश में विभिन योजनाएं हुई जिसमें की 282 कॉलेज, स्कूल, इस तरह के स्मार्ट क्लास्रूम, 307 सेविन, आंगनवारी केंद्र, 25 कामन सर्विस सेंटर, 31 जो है, 31 जो है, उस द्धाउन अमंडप यूपी में बने हैं, शायद आपने उद्धाटन भी मुखमंतिजी से करवाया था, लगबग 1170143 साइबर ग्राम बनाए गये हैं, 3836 पेजल योजना है, जिसमें टंकियें बनाते हैं, और गाउं में जो है, वो पाइपलाइन वगारा का विवस्था होती है, 27 स्वास्त प्रयोजना है, जिसमें एक यूणानी कॉलेज, मेडिकल कॉलेज, चार होईपाथिक मेडिकल कॉलेज, तीन आयवर्दिक अस्पताल, जिसमें के एक बरेली में भी 100 करोण का स्विक्रित हुआ है, उसका विवद्घाटन आपको करना है भी नंगवार जी कह रहते हैं, और 226 कोशल विकास के इंदर, 340 स्कूल भूवन, उसके लावा शौचाला है, यह वो बहुत ही है, योगी जी ने आने के बाद किया है,